हमारा क्वेश्चन है, consider the situation of the previous problem. Suppose the block of mass m1 is pulled by a constant force F1 and other block is pulled by a constant force F2. Find the maximum elongation that the spring will suffer. ठीक है, यहाँ पे क्या बोला है, इस बार देखो पिछले क्वेश्चन की तरह ही एम वन एम टू में फोर्स लग रहे हैं, पर यहाँ पे क्या है, दोनों फोर्सेस की वैल्यू अलग अलग है। तो यहाँ पे मैं क्या अज्यूम कर लेता हूँ कि मैं मान लेता हूँ कि एफ टू जो है वो एफ वन से ग्रेटर है। ठीक है, ये अज्यूम कर लेते हैं। ठीक है, और हमारा जो एक्सेलरेशन है Centre of mass का, इन दोनों ये पूरे सिस्टम के Centre of mass का एक्सेलरेशन जो होगा, यानी कि एक्सेलरेशन ऑफ सी ओ एम, उसको मैं क्या बोल देता हूँ, ए नॉट बोल देता हूँ। ठीक है, तो हमारा वो किस डायरेक्शन में होगा, अगर हमारा एफ टू ग्रेटर है तो नेट एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में होगा, ए नॉट है ना। ठीक है, तो एफ नेट देखो, एफ नेट एफ नेट क्या होगा हमारा, F one sorry F two minus F one, क्योंकि एफ टू मैंने ग्रेटर ग्रेटर माना है, तो हमारा जो एक्सेलरेशन होगा, एक्सेलरेशन क्या क्या होगा हमारा, एक्सेलरेशन क्या होगा, net force upon total mass. तो नेट फोर्स हमारी F two minus F one है, अपॉन टोटल मास क्या है, M one plus M two. ठीक है, तो अब देखो जो हमारा Centre of mass का एक्सेलरेशन, Centre of mass जो है हमारा, हमारा जो Centre of mass है वो किसमें accelerated accelerated frame of reference में है। ठीक है, तो हम क्योंकि उसके पास एक्सेलरेशन है, इस Centre of mass के पास एक एक्सेलरेशन है, तो एक accelerated motion, accelerated frame of reference पे है ना, तो एक्सेलरेटेड फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे है तो मतलब उस पर कोई एक फोर्स लग रही होगी। कौन सी force, pseudo force. Pseudo force किस डायरेक्शन में लगेगी, एक्सेलरेशन है इस डायरेक्शन में लग रही है, एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में, तो सूडो फोर्स ऑपोजिट डायरेक्शन में लगेगी, यानी कि इस डायरेक्शन में हमारी सूडो फोर्स लगेगी। सूडो फोर्स क्या होगी, एम वन ए नॉट। ठीक है, और इसमें भी सूडो फोर्स इस डायरेक्शन में लगी, वो क्या होगी, एम टू ए नॉट। ठीक है, ये लगी। अब यहाँ पे देखो, मान लो कि इनमें जो इलोंगेशन है नेचुरल इसका कुछ यहाँ पे था, ये एक्स वन इलोंगेट हुआ यहाँ से इतना, ठीक है, और ये एक्स टू इलोंगेट हुआ यहाँ से इतना। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होएगा, एक्स वन हमारा किसके इक्वल होएगा, M two X naught upon M one plus M two. ठीक है, और एक्स टू किसके इक्वल होएगा, M one X naught upon M one plus M two के। ठीक है, अब देखो पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था, पिछले क्वेश्चन में क्या क्या लिखा था हमने कि हमारा x one plus x two जो है वो एक्स नॉट के इक्वल है, ठीक है, और हमारा m one x one equals to m two x two है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अब जो वर्क डन होगा, टोटल वर्क डन जो भी है इस पूरे सिस्टम में, वो क्या क्या होएगा, एक तो फोर्स एफ वन जो लग रही है एक्स वन इलोंगेट करने के लिए, ठीक है, और एक जो फोर्स टू लग रही है एक्स टू इलोंगेट करने के लिए, फिर सूडो फोर्स अपना एक फोर्स लगा रही है एक्स वन इलोंगेट कर रही है वो भी, और एक सूडो फोर्स ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रही है एम टू पे जो एक्स टू, एक्स टू में नेट इफेक्ट दे रहा है, ठीक है। तो हाफ, और ये सारी जाके किस में स्टोर हो रही है फाइनली, स्प्रिंग में, स्प्रिंग फोर्स की तरह, स्प्रिंग एनर्जी की तरह, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक चीज़ दिखाता हूँ, हमारा जो एम वन एक्स वन था, m one x one equals to m two x two था, है ना। तो इसमें अगर दोनों तरफ हम ए नॉट मल्टीप्लाई करवा दे तो क्या बन जाएगा ये m one a naught x one equals to m two a naught x two, है ना। तो बस यही करना है हमें, अगर ये दोनों इक्वल है तो मतलब ये दोनों भी इक्वल हो गए, बस सॉल्व कर दो इन्हें, इनको सॉल्व करेंगे अब तो आएगा हमारे पास F one x one plus F two x two equals to half k x naught square. ऊपर अगर वो दोनों इक्वल हैं वो तो कैंसिल आउट हो जाएंगे ना, ये दोनों अगर इक्वल हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पे अब एक्स वन और एक्स टू की वैल्यू पुट कर दो, तो F one m two x naught upon m one plus m two plus F two m one x naught upon m one plus m two equals to half k x naught square, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के बाद हमारा जो फाइनल आंसर आएगा, यानी कि एक्स नॉट की जो वैल्यू आएगी हमारी, वो क्या आएगी, two F one m two plus F two m one upon k m one plus m two, ठीक है। ये जो होगा ये हमारा फाइनल आंसर होगा, यानी कि मैक्सिमम इलोंगेशन कितनी होगी उसमें।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।